Hi everyone, happy Makar Sankranti to all of you guys. कल हम लोगों का S B I junior assistant mains का एग्जाम है। मुझे पता है अभी भी कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि मेंस मॉक टेस्ट देने के बारे में सोच रहे होंगे या फिर मेंस मॉक टेस्ट बच गया है मेरा तो फिर उसका सबमिट करके उसका जीए थोड़ा देख लेंगे, ये सोच रहे होंगे। कुछ लोग ऐसे भी होंगे कि मैंने भाई आठ तारीख दस तारीख तक पढ़ा है तो फिर मेरे पास अभी टाइम है और दो चार दिन देख लेता हूँ नया वाला जीए, ठीक है। ये गलतियाँ भाई मत करना कभी भी। मैं दो बार मेंस दिया है, एक बार नहीं हुआ था मेरा, दूसरी बार आ, मेरा वेटिंग में था। तो मेरा जो गलती किया था ना, मैं बस ये वीडियो बनाने का पर्पज़ मेरा ये है कि मेरे गलती से आप लोग सीख जाए ताकि वो गलती आप ना करें। दो तीन चीज़ बताऊंगा, बस उसको ध्यान रखो। एग्जाम जाओ, एग्जाम ऑब्वियसली अच्छा होगा, हंड्रेड परसेंट मैं ये गारंटी देता हूँ आपको, ठीक है। पहली बात तो मॉक टेस्ट नहीं देना है क्योंकि आ, हमारा दिमाग जो है ना बहुत प्रेशर ले लिया है, क्योंकि आप कंटिन्यूसली एग्जाम देते आ रहे हो, कंटिन्यूसली पढ़ते आ रहे हो, तो फिर आज आपको थोड़ा आराम लेना है ताकि ये इसको खाली रखो, कल जाके वो बड़ा काम करेगा, ठीक है। जीए नया नहीं पढ़ना है। जो भी अगर आपके पास टाइम है अभी इवनिंग तक, मैं बोल रहा हूँ कि सात शाम शाम को सात आठ बजे तक, ज़्यादा नहीं, अभी तीन चार घंटे टाइम है। अगर आप चाहते हो तो फिर सेक्शनल वाला जैसे कि अपॉइंटमेंट हो गया, कमेटी हो गया, या फिर कोई मंथ रह गया है, मतलब आपको लग रहा है कि थोड़ा कम रिवीजन हुआ है तो उसको थोड़ा रिवीजन कर लो, क्योंकि ज़्यादा पढ़ने से ना आपको कन्फ्यूजन आता है। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि मॉक टेस्ट को सबमिट करके जीए का थोड़ा देख लेते हैं, उसको मत कीजिए, क्योंकि एग्जाम से पहले हम कब जब नहीं होता है ना, कुछ क्वेश्चंस नहीं होता है, तो फिर एक कुछ दो क्वेश्चन भी नहीं होगा ना, तो हमको लगेगा भाई पढ़ाई मेरा वेस्ट चला गया है, मुझे नहीं हुआ है कुछ। ये प्रेशर बहुत प्रेशर आता था, तो आपको इससे थोड़ा दूर रहना है, ठीक है। कुछ दोस्त मेरे ऐसे भी थे जो कि रात बारह बजे तक पढ़ते थे मेंस से जो डे पहले, और उसके बाद सुबह उठ के ना सुबह पाँच बजे उठ जाते हैं और फिर अपॉइंटमेंट हो गया, कमेटी हो गया, उसको थोड़ा देख लेते हैं जैसे कि याद रह जाएगा। ऐसा नहीं करना का भाई, दिमाग आपने ना एक दो घंटा पढ़ के कुछ उखाड़ नहीं लोगे, मतलब सॉरी फॉर that, but कुछ उखाड़ नहीं लोगे सच में। जितना पढ़ लिया वो हो गया, अभी इसको खाली रखो। कुछ बड़ा काम करने से पहले ना इसको शांत रखना चाहिए, जो कि आपको आज रखना है, ठीक है। मॉक टेस्ट नहीं देना है, ये नहीं पढ़ना है नया वाला। उसके साथ साथ आपको आज रात आठ बजे के बाद थोड़ा मूवी वगैरह रिलैक्स करना है आपको। देखो ये फेस, माइंड और बॉडी, इसको थोड़ा रिलैक्स करने का। आठ से दस तक आप आराम से मूवी वगैरह देखो, लाइट फूड खाओ और एक डीप स्लीप लेने का, जैसे कि सुबह उठते ही ना एक फ्रेशनेस आ जाए आपके चेहरे पे, आपके दिमाग पे, आप, आपके बॉडी पे, ठीक है ना। ये आपको बहुत ही हेल्प करेगा। ये मैं ये मैंने अपने खुद के एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद एक आता है एग्जाम का प्रेशर।
Exam के बैठने के, एग्ज़ाम जब हम एग्ज़ाम हॉल में बैठ जाते हैं तो फिर हम, हमारे ऊपर एक प्रेशर आ जाता है। देखो कुछ लोग ये सोचते हैं कि ये मेरा लास्ट एग्ज़ाम हो सकता है, अगर नहीं होगा तो ऐसा हो जाएगा, क्या आएगा क्वेश्चन में, मैं कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा, ऐसा नहीं सोचने का। भाई देखो एग्ज़ाम खुद एक प्रेशर है जो कि हमें प्रेशर देता है, बट अगर आप ये सोच के आपके प्रेशर को ना मतलब दुगना कर लोगे तो फिर ये तो मतलब ये चढ़ा हो गया आपका। जैसे कि बताया था ना, एक चीज़ बताऊंगा, लास्ट एग्जाम में एक आसान सवाल था रीजनिंग का, तीन नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, तीन क्वेश्चन था, एक ब्लड रिलेशन वाला पजल छः लोगों का था, बहुत ही आसान था भाई, बताऊं बहुत ही आसान था। बस हुआ क्या था कि एग्ज़ाम से पहले आ, जो मेरा सेकंड शिफ्ट था, फर्स्ट शिफ्ट का रिव्यूशन, हाँ और एक चीज़ भाई, जिन लोगों का फर्स्ट शिफ्ट है ठीक है, सेकंड शिफ्ट जिन लोगों का है ना, आप रिव्यू मत सुनना कि क्या हुआ, अटेम्प्ट क्या हुआ, ये बिल्कुल भी मत सुनना भाई। मैं सुन के चला गया भाई कि जीएस में out of fifty, forty, thirty five, forty five तक अटेम्प्ट करके आए हैं। जब मेरा शिफ्ट स्टार्ट हुआ, जी तो पहला आएगा, तो जी में भाई अठारह मतलब सत्रह अठारह अटेम्प्ट करना बहुत ही मुश्किल हो रहा था। सो भाई मैंने ये सोच लिया कि भाई अभी तो एग्जाम क्लियर नहीं हुआ, क्योंकि वो तो thirty five, forty, forty five करके गए हैं। तो आ, हुआ क्या, आ, जिसका असर पड़ गया मेरा रीजनिंग पे। तीन नंबर का क्वेश्चन था, बहुत ही आसान था, जो कि मैं पंद्रह मिनट देने के बाद भी सॉल्व कर नहीं पाया, एग्जाम खत्म हो गया भाई। ये होता है एग्जाम का प्रेशर, आप खुद के ऊपर प्रेशर मत डालो, बस यही बोलना चाहूँगा। दो चीज़ ध्यान रखना, आज अपने बॉडी, दिमाग और फेस को पूरा रिलैक्स करना, ताकि सुबह आपको कोई जो दबाव महसूस ना हो, क्योंकि आप बहुत ही प्रेशर ले चुके हो अभी तक, ठीक है ना। उसके बाद एग्जाम में जाके कुछ सोचना नहीं है भाई, बस ये सोचना है भाई एग्जाम एक, एक एग्जाम यूजुअल एग्जाम है जो हम देते आ रहे हैं, बस इसको पढ़ना है, ठीक है। ये सोच के जाओ, एग्जाम बेहतर होगा, आपको मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूँ। बस प्रेशर मत लो, रिव्यू मत सुनना भाई, सेकंड शिफ्ट जितने जितने भी सेकंड शिफ्ट वाले हो ना, वो रिव्यू मत सुनना बिल्कुल भी, ओके। सो भाई मेरे तरफ से आप लोगों के लिए बहुत शुभकामनाएं, all the very best all of you guys. बस आप लोगों का एग्जाम अच्छा हो जाए और एग्जाम आने के बाद ज़रूर बताना कि क्या रहा attempt, okay. All the best, take care, tata, bye bye.